हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका EducaTion Adda 99 पे। दोस्तों यहाँ पर बीएड और डीएलएड पाठ्यक्रम को लेकर यहाँ पर बहुत ही अच्छी खबर निकल कर आ रही है। दोस्तों यहाँ पर नया शेड्यूल जारी कर दिया गया है पंडित सुंदरलाल शर्मा मुक्त विश्वविद्यालय के माध्यम से। तो दोस्तों इसमें कब से कब तक चलने वाला है आपका ऑनलाइन प्रक्रिया एवं परीक्षा तिथि कब से कब तक है, साथ ही साथ दोस्तों इसमें आप एडमिशन कैसे ले पाएंगे, इसमें फीस कितना लगने वाला है, पूरा प्रक्रिया क्या है इसमें एडमिशन का पूरा ए टू जेड हम आपको आज की इस वीडियो में जानकारी देने वाले हैं। तो बस दोस्तों आप वीडियो में अंतिम तक बने रहिएगा, चैनल पर नहीं होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इसी प्रकार से एडमिशन संबंधित कोई भी नई अपडेट आती है उसका तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए दोस्तों हम आज का अपने ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख पाएंगे पंडित सुंदरलाल शर्मा मुक्त विश्वविद्यालय छत्तीसगढ़ बिलासपुर के माध्यम से यहाँ पर ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें दोस्तों यहाँ पर बीएड और डीएलएड पाठ्यक्रम में प्रवेश हेतु यहाँ पर नया शेड्यूल तिथि जारी कर दिया गया है, जो दोस्तों यहाँ पर सत्र 2023-24 के लिए, जिसमें दोस्तों यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन करने की प्रारंभिक तिथि आप देख पाएंगे 10 मई से यहाँ पर यह प्रारंभ हो गया है और इसमें दोस्तों ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि 15 जून रात्रि के 12 बजे तक बताई जा रही है। साथ ही साथ दोस्तों अगर आप इस तिथि में आवेदन नहीं कर पाते हैं तो आपको विलंब शुल्क दो सौ रुपये अतिरिक्त शुल्क के साथ आप 16 जून से लेकर 30 जून तक में आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। इसी के साथ दोस्तों यहाँ पर प्रवेश पत्र डाउनलोड प्रारंभ होने की तिथि एवं प्री बीएड प्रवेश परीक्षा की तिथि यहाँ पर आप देख पाएंगे। यहाँ पर दोस्तों इसमें प्रवेश पत्र की तिथि बताई गई है 10 जुलाई 2023 तक आपका प्रवेश पत्र जारी कर दिया जाएगा। और दोस्तों इसमें प्री बीएड की यहाँ पर जो परीक्षा होने वाली है वो संभावित तिथि 16 जुलाई बताई जा रही है, जो संभावित है। इसी के साथ दोस्तों इसमें मॉडल उत्तर जारी करने की संभावित तिथि है 18 जुलाई तक। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर परीक्षा परिणाम का घोषणा आपका 22 जुलाई 2023 को जारी कर दिया जाएगा। इसी के साथ दोस्तों यहाँ पर दावा आपत्ति करने के लिए अंतिम तिथि 23 से लेकर 27 जुलाई तक का आपको समय दिया जाएगा रात्रि के 12 बजे तक। साथ ही साथ दोस्तों इसमें दावा आपत्ति का निराकरण एवं अंतिम प्रावीण्य सूची आपका 9 अगस्त 2023 को यहाँ पर जारी कर दिया जाएगा। हालांकि दोस्तों इसमें बहुत से डेटेड्स यहाँ पर जो संभावित है वो लगभग इसी डेट में होता है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर इसमें कुछ फेर बदलाव भी हो सकता है, लेकिन आप मान के चलिए कि इसी डेट में आपकी सारी प्रक्रिया होने वाली है। अब दोस्तों यहाँ पर अब इसमें ऑनलाइन आवेदन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर स्पष्ट रूप से बता दिया गया है कि अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरते समय समस्त जानकारी को आपको ध्यानपूर्वक भरना है। और आपको बता दें कि यह जो काउंसलिंग का फॉर्म और जो प्रवेश परीक्षा का फॉर्म है वो दोनों एक ही साथ डलने वाला है, इसमें और अलग से आपको काउंसलिंग का फॉर्म नहीं भरना होगा। तो दोस्तों इसमें आप ऑनलाइन आवेदन कैसे भर पाएंगे इस पर हम डिटेल वीडियो जल्द ही लाने वाले हैं, इसलिए दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको जैसे ही हम वीडियो बनाकर अपलोड करें आपको तुरंत उसका नोटिफिकेशन मिल पाए और यहाँ पास आप उसमें अपना फॉर्म भर पाए। अब दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं इसमें डीएलएड प्रवेश हेतु जो प्रवेश परीक्षा का जो नियम है वो क्या है। तो दोस्तों इसमें किसी भी प्रकार से डीएलएड में प्रवेश परीक्षा नहीं लिया जाएगा। इसमें दोस्तों आपके बारहवीं के जो अंक है उसके आधार पर मेरिट सूची बनाया जाएगा, फिर उस मेरिट सूची के आधार पर यहाँ पर आपको एडमिशन दिया जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर बारहवीं के में अगर एक से अधिक लोगों का यहाँ पर समान अंक पाया जाता है तो उसके दसवीं के अंक को भी देखा जाएगा, उसके आधार पर मेरिट सूची बनाया जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर दसवीं एवं बारहवीं दोनों का अंक समान पाया जाता है तो आपके शिक्षण अनुभव को देखा जाएगा, उसके आधार पर दोस्तों यहाँ पर मेरिट सूची तैयार की जाएगी और यहाँ पर इसमें एडमिशन दिया जाएगा। मतलब कि दोस्तों यहाँ पर डीएलएड में किसी भी प्रकार से आपका प्रवेश परीक्षा नहीं लिया जाएगा, ये आपका काउंसलिंग का फॉर्म है, ये मान के चलिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर बीएड की अगर हम बात करें तो बीएड में दोस्तों आपका यहाँ पर काउंसलिंग फॉर्म और यहाँ पर इसमें प्रवेश परीक्षा दोनों होता है, जिसमें दोस्तों यहाँ पर इसके लिए बीएड की अगर हम बात करें तो प्री बीएड में दोस्तों परीक्षा हेतु आवेदन एवं काउंसलिंग के लिए यहाँ पर एक हज़ार रुपये के शुल्क के साथ आप ऑनलाइन आवेदन भर पाएंगे। ऑनलाइन आवेदन भरने पर जल्द ही हम वीडियो लाने वाले हैं। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आगे बढ़ते हैं तो इसमें बीएड की पात्रता के संबंध में जानकारी दिया गया है। इसमें दोस्तों बीएड करने के लिए आपको यहाँ पर स्नातक या फिर स्नातकोत्तर परीक्षा कम से कम पचास प्रतिशत अंक के साथ आप पास किए रहेंगे तभी आप इसमें अभ्यर्थी पात्र रहेंगे। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति एवं अन्य पिछड़ वर्ग या विकलांग की स्थिति में है तो कम से कम उसे पाँच प्रतिशत की यहाँ पर छूट दी जाएगी। साथ ही साथ ऐसे महिला अभ्यर्थी है जिसे भी यहाँ पर पाँच पाँच प्रतिशत की यहाँ पर छूट दी जाएगी। इसी के साथ दोस्तों इसके साथ ही जो अभ्यर्थी सेवारत अध्यापक है उसे दोस्तों यहाँ पर प्रारंभिक शिक्षा कोई पाठ्यक्रम जैसे कि यहाँ पर डीएलएड, डीएड या फिर बीटीआई या फिर बीटीसी या फिर डीपीई पूर्ण किया हो तब यहाँ पर इसमें इसमें पात्र रहेंगे और वो इसमें आवेदन कर पाएंगे। इसी के साथ दोस्तों अगर हम डीएलएड की बात करें तो इसके लिए भी दोस्तों यहाँ पर आप देख पाएंगे आवेदन एवं काउंसलिंग के लिए यहाँ पर हज़ार रुपये तक इसमें भी शुल्क लगने वाला है। इस शुल्क के साथ इस इसमें आप आवेदन कर पाएंगे। अब दोस्तों इसमें पात्रता की अगर हम बात करें तो यहाँ पर स्पष्ट रूप से बता दिया गया है, आप देख पाएंगे कि इसमें आपका उच्चतर माध्यमिक आपका बारहवीं कक्षा में आपका पचास प्रतिशत अंक के साथ आपको उत्तीर्ण होना है। साथ ही साथ दोस्तों इसमें जो अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति एवं अन्य पिछड़ा वर्ग एवं विकलांग की स्थिति में कम से कम पैंतालीस प्रतिशत अंक वाले अभ्यर्थी भी इसमें पात्र रहेंगे। इसी के साथ दोस्तों महिला अभ्यर्थियों को भी यहाँ पर बारहवीं में कम से कम पैंतालीस प्रतिशत अंक होना अनिवार्य है।
तो इस प्रकार
से दोस्तों पाँच प्रतिशत अंकों में यहाँ पर छूट दिया जा रहा है, पैंतालीस प्रतिशत अंक वाले भी इसमें फॉर्म भर पाएंगे। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको डीएलएड करना है यहाँ पर सुंदरलाल यूनिवर्सिटी से तो आपके पास दोस्तों अध्यापन कार्य में दो वर्ष का अनुभव होना चाहिए, तभी आप यहाँ पास इसमें से डीएलएड कर पाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों इसमें बीएड और डीएलएड पाठ्यक्रम में सीटों की अगर हम बात करें तो दोस्तों बीएड में यहाँ पर पाँच सौ सीटों के लिए यहाँ पर प्रवेश परीक्षा आयोजित की जा रही है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर डीएलएड में चौबीस सौ सीटों के लिए यहाँ पर प्रवेश के लिए यहाँ पर ये फॉर्म भराया जा रहा है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर हम आगे बढ़ते हैं तो इसमें आप देख पाएंगे बीएड पाठ्यक्रम में जो संचालन अध्ययन केंद्र है उसकी जानकारी दी गई है। तो दोस्तों यहाँ पर इन्हीं सभी अध्ययन केंद्रों में यहाँ पर बीएड पाठ्यक्रम का संचालन किया जाएगा। तो ये अध्ययन केंद्र आप देख पाएंगे, जिस भी अध्ययन केंद्र में आपको यहाँ पास पढ़ाई करना है तो यहाँ पास वो अध्ययन केंद्र आप इस प्रकार से इसमें सिलेक्ट कर पाएंगे आवेदन फॉर्म भरते समय। इसी के साथ दोस्तों यहाँ पर डीएलएड पाठ्यक्रम में जो जो अध्ययन केंद्र है उसकी भी जानकारी दी गई है, आप देख पाएंगे इन्हीं सभी अध्ययन केंद्रों में यहाँ पर इन जो डीएलएड का पाठ्यक्रम है उनका संचालन किया जाता है। तो यहाँ पर स्पष्ट रूप से सत्ताईस केंद्रों का यहाँ पर जानकारी दिया गया है। इन सत्ताईस केंद्रों में यहाँ पर डीएलएड का पाठ्यक्रम आयोजित किया जाता है। इसी के साथ दोस्तों अब इसमें शुल्क की अगर हम बात करें तो दोस्तों आप सुंदरलाल शर्मा यूनिवर्सिटी से अगर आप बीएड करते हैं तो इसमें दोस्तों दो वर्ष का बीएड होता है, जिसमें प्रथम वर्ष में आपको सत्ताईस हज़ार पाँच सौ लगने वाला है और द्वितीय वर्ष में भी यहाँ पर सत्ताईस हज़ार सौ आपको शुल्क लगने वाला है। इसी के साथ दोस्तों अगर हम डीएलएड कोर्स की अगर हम बात करें तो इसमें दोस्तों यहाँ पर प्रथम वर्ष में यहाँ पर दस हज़ार है और द्वितीय वर्ष में भी यहाँ पर दस दस हज़ार है। तो इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पर दोनों कोर्स आपके दो दो वर्ष का रहता है और दोनों वर्ष में दोस्तों कितना कितना यहाँ पर शुल्क लगने वाला है उसकी जानकारी आपने देख ही पाए होंगे। इसी के साथ दोस्तों अगर हम बात करें तो इसमें जो छत्तीसगढ़ में आरक्षण नियम प्रसारित लागू है उसी के अनुसार पर दोस्तों यहाँ पर इसमें प्रवेश दिया जाएगा। अब दोस्तों इसमें बात कर लेते हैं कि प्री बीएड परीक्षा जो अभी आपका होने वाला है फॉर्म भरने के बाद, तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर जो ये शहर दिया गया है, क्षेत्रीय केंद्र दिया गया है, इन्हीं सभी शहरों में दोस्तों यहाँ पर ये परीक्षा का आपका आयोजन किया जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर जो बीएड का प्रवेश परीक्षा आयोजित किया जाना है उसके लिए सिलेबस की अगर हम बात करें तो दोस्तों यहाँ पर सिलेबस को छः खंड में यहाँ पर डिवाइड कर दिया गया है। यहाँ पर आप देख पाएंगे, जिसमें दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करें तो हिंदी से आपके दस अंक के प्रश्न आने वाले हैं। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर यहाँ पर आपके इंग्लिश से भी यहाँ पर दस अंक के क्वेश्चन आने वाले हैं। इसी के साथ दोस्तों अगर रीजनिंग की बात करें तो बीस अंक के क्वेश्चन रहेंगे और यहाँ पर दोस्तों आपके जनरल अवेयरनेस से भी यहाँ पर बीस अंक के क्वेश्चन रहेंगे। इसी के साथ दोस्तों यहाँ पर टीचिंग लर्निंग एंड स्कूल से आपके यहाँ पर बीस अंक के क्वेश्चन रहेंगे। इसी के साथ दोस्तों यहाँ पर छठवें नंबर कॉलम में आप देख पाएंगे पार्ट बी में इसे डिवाइड किया गया है, जिसमें दोस्तों अगर हम यहाँ पर साइंस की बात करें तो इससे आपके बीस अंक के क्वेश्चन रहेंगे, मैथमेटिक्स से बीस अंक के क्वेश्चन रहेंगे और सोशल साइंस में यहाँ पर सामाजिक विज्ञान में बीस अंक के क्वेश्चन रहेंगे। जिसमें दोस्तों यहाँ पर टाइम रहने वाला है आपका दो घंटे पंद्रह मिनट का आपको समय दिया जाएगा इस प्रवेश परीक्षा के लिए, जिसमें दोस्तों यहाँ पर पूरा सिलेबस आप देख पाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर सिलेबस में हिंदी से आपको कौन-कौन से टॉपिक से यहाँ पर क्वेश्चन आने वाला है उसका स्पष्ट रूप से यहाँ पर जानकारी दिया गया है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर इंग्लिश में भी यहाँ पर कौन-कौन से टॉपिक से आपके क्वेश्चन आने वाले हैं ये भी आप स्पष्ट रूप से इसमें देख पाएंगे। तो पूरा सिलेबस दोस्तों यहाँ पर इसमें दिया गया है। ये पूरा सिलेबस एवं ये पूरा संपूर्ण पीडीएफ दोस्तों हम आपको टेलीग्राम ग्रुप पर प्रोवाइड कर देंगे। हमारे टेलीग्राम ग्रुप से इसे प्राप्त कर सकते हैं और ये पूरा सिलेबस आप अध्ययन कर सकते हैं। तो इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। इसी प्रकार से दोस्तों यूनिवर्सिटी में आने वाली जो भी एडमिशन संबंधित नई अपडेट है उसकी तुरंत जानकारी के लिए दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को भी एक लाइक कर दीजिएगा। तो इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। चलिए फिर से मिलेंगे आपके साथ इसी प्रकार से एक नए वीडियो लेकर। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद।